के इस सीरीज में हम लोग यहाँ पर देख रहे थे html, ठीक है। तो html के हम लोगों ने html में table tag देख रहे थे और table tag के बहुत सारे एट्रीब्यूट हमने देखा था, बहुत सारे tag देखा था, जैसे T R, T D, T H, table heading, table body. उसके बाद में हम लोगों ने यहाँ पर कैप्शन भी tag देखा था। तो अभी दो tag और यहाँ पर आता है कि यहाँ पर जैसे आप ये एग्जाम्पल देख रहे हैं ना, ये rowspan का एग्जाम्पल है। तो rowspan वाला जो tag है वो किस तरीके से काम करता है, अगर आप यहाँ पर देखें तो ये तीन रो बनी हुई है। यहाँ पर अगर मैं आ, इसको थोड़ा हाईलाइट करूँ तो ये, ये जो पूरा स्ट्रक्चर है इसमें तीन रो बनी हुई है, लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि ये जो तीन रो है ना, ये पूरी की पूरी यहाँ पर इतनी जगह की अगर मैं बात करूँ तो ये तीन रो बनी हुई है, लेकिन ये जो फर्स्ट वाला ये हमारा जो सेल आ रहा है यहाँ पर, ये जो कॉलम आ रहा है ना टीडी, ये टीडी ने क्या किया, ऐसा लग रहा है यहाँ पर कि दो, दो रो है, जबकि है कितनी रो, तीन रो है। तो ये ऐसा क्यों लग रहा है, क्योंकि हम लोग अगर इसका html स्ट्रक्चर देखेंगे तो इसका html स्ट्रक्चर में यहाँ पे अगर मैं इसके html स्ट्रक्चर पे जाऊं, है ना, html स्ट्रक्चर है हमारा, उसमें क्या होगा, html स्ट्रक्चर में यहाँ पे आप देखोगे तो ये टीआर है। तो ये जो पहली वाली टीआर है इसके अंदर जो पहला वाला एट्रीब्यूट है टीडी, यहाँ पर दो कॉलम बने हुए हैं, लेकिन ये दो कॉलम जो है वो एक ही रो, एक ही रो में आ गए। यहाँ पर आप देखोगे एक रो है और यहाँ पर जो है कॉलम कितने बने हुए हैं, दो कॉलम बने हुए हैं। लेकिन ये जो पहला वाला डेटा है ये ऐसा दिख रहा है यहाँ पर कि ये दो, दो रो की जगह यहाँ पर ये ले रहा है। ये इसलिए ले रहा है क्योंकि यहाँ पर ये एट्रीब्यूट लगा हुआ है। अगर मैं इस एट्रीब्यूट को हटाता हूँ, हम चलते हैं इंस्पेक्ट एलिमेंट पे और थोड़ी देर के लिए मैं क्या करता हूँ कि इस इंस्पेक्ट एलिमेंट पे जाके इस वाले डेटा को मैं हटा दूं थोड़ी देर के लिए, तो क्या होगा, तो इसका जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरीके से आ गया। देखो यहाँ पर ये जगह खाली आ गई है ना। तो इस तरीके से अगर मेरे को ये इसको ऐसे दिखाना है कि ये दो रो की जगह कंज्यूम कर ले, तो उसके लिए मुझे यहाँ पर ये वाला एट्रीब्यूट यूज करना पड़ता है जिसको हम लोग बोलते हैं colspan two. Colspan two ये वाली टी आर है, इस टी आर में ये वाला जो टी डी है यहाँ पे ये दो टी डी की जगह एक ही टी डी जो है वो ये ले रहा है, है ना। तो इस तरीके से ये colspan आ गया, rowspan आ गया। और यहाँ पर अब दूसरा वाला एक और एट्रीब्यूट होता है वो colspan होता है। colspan में क्या होता है कि आप देख रहे हैं यहाँ पर ये जो नेम एट्रीब्यूट है ना, अभी नीचे यहाँ पर दो कॉलम है, लेकिन ये एक ही कॉलम यहाँ पर दिखाई दे रहा है हमको। तो ये कैसे दिखाई दे रहा है, अगर मैं इसके एग्जाम्पल पे यहाँ पर जाता हूँ और यहाँ पर अगर मैं डिटेल देखूँ तो यहाँ पर हम लोगों ने एक table बनाया, table की विड्थ मैंने हंड्रेड परसेंट कर दी यहाँ पर। यहाँ पर फिर मैंने टी आर बनाया, टी एच बनाया जिसको हम लोग table हेडिंग बोलते हैं, ये एट्रीब्यूट टी एच होता है।
टी एच के अंदर मैंने क्या किया, यहाँ पर colspan 2 ये वैल्यू न्यूमेरिक वैल्यू यहाँ पर मैंने रख दी, और यहाँ पर ये न्यूमेरिक वैल्यू रखने से क्या होगा कि ये जो है वो दो, दो ये कॉलम जो है वो दो का एक कॉलम यहाँ पर दिखाई देगा। यहाँ पर मैंने 2 कर दिया था, अगर मैं यहाँ पे 3 करूंगा तो ये पूरा कॉलम ऐसे दिखाई देगा, लेकिन फिर मेरे को ये वाला एट्रीब्यूट यहाँ से हटाना पड़ेगा। तो मैं इस एट्रीब्यूट को यहाँ से हटा देता हूँ थोड़ी देर के लिए। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से इसको हटा देता हूँ, ये मैंने इसको हटाया और यहाँ पर इसको मैंने 3 कर दिया, एट्रीब्यूट दिखाई दे रहा है और वो करते थे table tag को, लेकिन अभी table tag जो है वो पेज के अलाइनमेंट में भी यूज होता था, लेकिन अब चीजें बदल गई है, अब सब कुछ काम जो है वो सीएसएस से होता है। तो table tag का यूज सिर्फ table फॉर्मेट के लिए होता है, पहले अलाइनमेंट के लिए भी होता था, लेकिन अब वो टेक्निक जो है वो पुरानी हो गई है, तो अब table tag को कोई अलाइनमेंट के लिए यूज नहीं करता है।